हेलो दोस्तों, cipet online classes में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम GK से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन देखेंगे जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन इंग्लिश हिंदी दोनों में है, जिससे इंग्लिश के जो Student हैं उनको पढ़ने में आसानी हो, जो हिंदी के Student हैं उनको भी पढ़ने में आसानी हो। तो आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, विश्व स्वास्थ्य दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है। World Health Day is celebrated every year on. Option A हमारा है 8 मार्च, ऑप्शन बी 7 अप्रैल, ऑप्शन सी 21 जून, ऑप्शन डी 4 जुलाई। तो जो विश्व स्वास्थ्य दिवस है हमारा वो 7 अप्रैल को मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 2, मानव शरीर का कौन सा भाग ऑस्टियोपोरोसिस से प्रभावित होता है? Which part of the human body is affected by the osteoporosis? Option A केंद्रित तंत्रिका तंत्र, ऑप्शन बी हृदय, ऑप्शन सी हड्डियां, ऑप्शन डी पैर। तो इसका राइट आंसर जो है हमारा ऑस्टियोपोरोसिस से हमारी हड्डियां प्रभावित होती हैं। जैसे हड्डियों में टेढ़ापन आ जाता है या हड्डियां कमज़ोर पड़ जाती हैं। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन सी है। क्वेश्चन नंबर 3, किसने मगध की राजधानी राजगृह से पाटलिपुत्र स्थानांतरित की? यानी कौन सा राजा था जो पाटलिपुत्र सॉरी अपनी राजधानी राजगृह से पाटलिपुत्र स्थानांतरित किया था? Who shifted the capital of the Magadh from Rajgir to Pataliputra? Option A Bimbisara, option B Ashoka, option C Chanakya, option D Ajatashatru. तो जो राइट है आंसर हमारा है वो अजातशत्रु। अजातशत्रु ही अपनी राजधानी को राजगृह से पाटलिपुत्र स्थानांतरित किया था। क्वेश्चन नंबर 4, भारत और श्रीलंका को कौन सा जल डमरू मध्य अलग करता है, या इसको हम खाड़ी भी बोल सकते हैं, कौन सी खाड़ी अलग कर सक अलग करती है? Which strait separate India and Sri Lanka? Option A Mannar की खाड़ी, ऑप्शन बी अकाबा की खाड़ी, ऑप्शन सी मैक्सिको की खाड़ी, ऑप्शन डी पाक जल डमरू मध्य यानी पाक की खाड़ी। जो भारत का जो पाक की खाड़ी है, भारत का जो ये पार्ट है यहाँ से श्रीलंका जो अलग होता है, ये हमारा श्रीलंका है, ये यही है हमारी पाक की खाड़ी। क्वेश्चन नंबर पाँच, सोलह सौ बासठ में पुर्तगाल के राजा ने इंग्लैंड के चार्ल्स द्वितीय को कौन सा भारतीय तटीय शहर दहेज के तौर पर उपहार में दिया था? In which in 1662 which of the following has given to the Charles second of England by the king of Portuguese? Which Indian coastal city has gifted as draw? Option A Mumbai, option B Puducherry, option C Kolkata, option D Mumbai, sorry Goa. तो इसका राइट आंसर जो है मुंबई, ऑप्शन ए है। पुर्तगालियों ने जो चार्ल्स द्वितीय राजकुमार थे, इनकी शादी हुई तो उनको गिफ्ट के रूप में इनको मुंबई दिया था। किनको? पुर्तगालियों ने अंग्रेजों को दिया था। क्वेश्चन नंबर छठा देखते हैं, किस भारतीय दार्शनिक विचारक को अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में आयोजित विश्व धर्म संसद में अपने संबोधन के लिए याद किया जाता है? Which which Indian philosophical thinker was the awarded the world conference held in Chicago in 1893? Remember for this his address in the Parliament of Religion. Option A Raja Ram Mohan Roy, option B Swami Vivekananda, option C Sarvepalli Radhakrishnan, option D Ramakrishna Paramahansa. तो इसका राइट आंसर जो है हमारा option B Swami Vivekananda. Question number सात, निम्नलिखित में से किस संरचना को प्रथम विश्व युद्ध के दौरान अविभाजित भारतीय सैनिकों ने सैनिकों की युद्ध स्मृति में बनाया? यानी कौन सा स्मारक जो भारतीय सैनिकों के युद्ध में अपने योगदान के समय प्रथम विश्व युद्ध के दौरान बनवाया गया था? Which of the following structure was left undivided during the First World War made in the war memory of the Indian soldier? Option A Gateway of India, option B India Gate, option C Buland Darwaza, option D Lahori Gate. तो इसका राइट आंसर है हमारा इंडिया गेट। इंडिया गेट जो है हमारे प्रथम विश्व युद्ध में जो सैनिक लड़ाई लड़े थे, उनकी याद में बनवाया गया था। क्वेश्चन नंबर आठ, गुप्त काल का टेराकोटा की ईंटों से बना भीतर गांव मंदिर कौन से स्थान पर स्थित है? At which place the Bhitargaon temple made of terracotta bricks of the Gupta period situated at? Option A Chitrakoot, option B Kanpur, option C Gorakhpur, option D Varanasi. ये जो स्थित है हमारा कानपुर यूपी में, कानपुर यूपी में ये स्थित है। क्वेश्चन नंबर नौ, फर्रुखाबाद में गंगा नदी के किनारे मुगल घाट का निर्माण बादशाह डॉट डॉट द्वारा करवाया गया था। The Mughal Ghat of the bank of the river Ganga to Farrukhabad by build was build by the emperor. Option A Akbar, option B Aurangzeb, option C Shahjahan, option D Jahangir. तो मुगल घाट का निर्माण किसने करवाया था? औरंगजेब ने। ऑप्शन बी हमारा सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर दस, आगरा की मोती मस्जिद का निर्माण द्वारा कराया गया था। The Moti Masjid of the Agra was build by option A Akbar, option B Shahjahan, option C Aurangzeb, option D Dara Shikoh. तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन बी शाहजहां के द्वारा आगरा की मोदी मस्जिद सॉरी मोती मस्जिद बनवाई गई थी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, भारत का सबसे बड़ा बॉक्साइट उत्पादक राज्य है। The state is the largest producer of bauxite in India. Option A Odisha, option B Uttar Pradesh, option C Tamil Nadu, option D Madhya Pradesh. तो इसका राइट आंसर जो है हमारा उड़ीसा। उड़ीसा जो है भारत का सबसे ज़्यादा बॉक्साइट उत्पादक राज्य है। इसका राइट आंसर हमारा ऑप्शन ए है। क्वेश्चन नंबर बारह, निम्न में से किस खनिज को पीला केक भी कहा जाता है? Which of the following minerals is also known as yellow cake? Option A plutonium, option B uranium, option C thorium, option D aluminium. तो इसका राइट आंसर जो है हमारा यूरेनियम। यूरेनियम को पीला केक भी कहा जाता है।
निम्न में से किस देश को पहले सिलोन कहा जाता था? Option A Maldives, option B Sri Lanka, option option C Mauritius, option D Suriname. तो इसका राइट आंसर जो है हमारा श्रीलंका। श्रीलंका को पुराने टाइम में सिलोन कहा जाता था। क्वेश्चन नंबर चौदह, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का मुख्यालय कहाँ स्थित है? Where is the headquarter of National Stock Exchange? Option A Chennai, option B Delhi, option C Mumbai, option D Bangalore. तो इसका राइट आंसर जो है हमारा ऑप्शन सी मुंबई। आपको बता दें मुंबई जो है, मुंबई को अगर कहीं पे दे देता है भारत की वित्तीय राजधानी, भारत की वित्तीय राजधानी कौन सा शहर है या भारत की वित्तीय राजधानी कहाँ है, तो जो भारत की वित्तीय राजधानी है वो मुंबई है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, भारतीय संविधान की भारतीय गणराज्य की आधिकारिक भाषाओं की सूची प्रदान करती है, यानी कौन सी सूची है जो भारतीय गणराज्य की आधिकारिक भाषाओं की सूची प्रदान करती है, कौन सी अनुसूची है? Option sorry list of the official language of the Republic of India in the Constitution of India provides. Option A ग्यारहवीं, ऑप्शन बी चौथी, ऑप्शन सी बारहवीं अनुसूची, ऑप्शन डी आठवीं अनुसूची। तो इसका राइट आंसर जो है आठवीं अनुसूची, option D is correct answer. उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी और वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर करें जिससे उनकी हेल्प हो सके। और जो ऑफिशियल टेस्ट है उसकी भी वीडियो आ जाएगी। ऑफिशियल टेस्ट आप लोगों का इंग्लिश में दिया है तो उसको इंग्लिश और हिंदी दोनों में कन्वर्ट करके आपको दिया जाएगा। धन्यवाद।